Hello guys, welcome back to my channel. आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Dharmista Official में। आज मैं आपको बताने वाला हूँ राजस्थान में स्थित सिटी पैलेस के बारे में। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो गाइस, मैं आज की वीडियो शुरू करती हूँ। सिटी पैलेस उदयपुर भारत के राजस्थान राज्य में बना हुआ एक महल परिसर है। तकरीबन 400 साल पहले इसका निर्माण किया गया था, जिसमें मेवाड़ साम्राज्य के बहुत से शासकों ने इसमें अपना योगदान दिया था। सिटी पैलेस पिछोला सरोवर के तट पर ही बना हुआ है और महल के परिसर में भी बहुत सी छोटी-छोटी इमारतों का निर्माण किया गया है। सिटी पैलेस का निर्माण महाराणा उदय सिंह द्वितीय द्वारा उदयपुर शहर का निर्माण किए जाने के साथ ही किया गया था। इसके निर्माण कार्य में उनके उत्तराधिकारी महाराणा ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तकरीबन 400 साल पहले इस विशाल महल का निर्माण किया गया था। इस महल में महाराजा रहते थे और शासन करते थे, इसलिए इस पैलेस को राजस्थान के इतिहास में सर्वाधिक महत्व दिया जाता है। शुरू शुरू में नागदा मेवाड़ साम्राज्य का विस्तार किया जा रहा था, जिसकी स्थापना 568 में मेवाड़ के पहले महाराणा गुहिल ने की थी। आठवीं शताब्दी में राज्य की राजधानी को चित्तौड़ स्थानांतरित कर दिया गया, जहां सिसोदिया राजपूतों ने तकरीबन 80 सालों तक शासन किया। पंद्रह में महाराणा उदय सिंह द्वितीय ने पुनः मेवाड़ साम्राज्य की स्थापना की, लेकिन समय के साथ साथ मुगल साम्राज्य से युद्ध के दौरान किले पर से वे अपना नियंत्रण खोते चले जा रहे थे। परिणाम स्वरूप उदय सिंह द्वितीय ने पिछोला सरोवर के किनारे पर ही अपने नए साम्राज्य का निर्माण करने की ठान ली थी। यह जगह चारों तरफ से जंगलों से घिरी हुई थी, जिसके चारों तरफ सरोवर ही सरोवर थे। उन्होंने इसी जगह को अपनी नई राजधानी बनाने की ठान ली थी। प्राचीन शाही संरचना का निर्माण शाही आंगन उर्फ राय आंगन के रूप में किया गया और वहीं से सिटी पैलेस जैसे विशाल महल के संरचना की शुरुआत की गई। सन्यासी ने जिस जगह पर महल बनाने की सलाह दी, वही महाराणा ने अपनी नई राजधानी का निर्माण करवाया था। पंद्रह सौ बहत्तर में उदय सिंह की मृत्यु के बाद उनके सुपुत्र महाराणा प्रताप ने उदय की बागडोर संभाली, जबकि पंद्रह सौ चौहत्तर में हल्दी घाटी के युद्ध में बादशाह अकबर ने उन्हें पराजित कर दिया और उदयपुर मुगलों के कब्जे में चला गया। अकबर की मृत्यु के बाद मेवाड़ पुनः महाराणा प्रताप के बेटे और उत्तराधिकारी अमर सिंह प्रताप को सौंपा गया। अमर सिंह को मेवाड़ का सिंहासन जहांगीर ने दिया था, जबकि मुगल साम्राज्य की सेना ने इसके बारे में कई बार मेवाड़ साम्राज्य के खिलाफ अभियान छेड़ने की कोशिश की थी, जिसका समापन दोनों शासकों के बीच एक शांति समझौता करके ही हुआ। लेकिन सत्रह सौ इकसठ में मराठाओं के बढ़ते आक्रमण के चलते उदयपुर और मेवाड़ राज्य से गिरने की कगार पर खड़े थे। अठारह सौ अठारह से महाराणा भीम सिंह ने ब्रिटिशों के साथ एक संधि पर हस्ताक्षर किए, जिसमें साफ-साफ लिखा गया था कि ब्रिटिश अधिकारी दूसरे शासकों के खिलाफ उनकी सहायता करेंगे। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की आज़ादी के बाद 1950 में मेवाड़ साम्राज्य के साथ साथ दूसरे रियासती राज्य लोकतांत्रिक भारत में भी विलय हो गए। इसके बाद मेवाड़ के राजा को भी अपने शाही अधिकार और अपना शाही पद गंवाना पड़ा।
इसके बाद उत्तराधिकारी महाराणाओं ने महल पर अपना अधिकार बनाए रखा था और महल के परिसर को उन्होंने हेरिटेज होटल के रूप में विकसित किया। तो चलो गाइज, हम जानते हैं सिटी पैलेस की महल की परिसर के भीतर की संरचनाओं के बारे में। दरबार हॉल का निर्माण 1909 में फतेह प्रकाश पैलेस के भीतर अधिकारियों के कार्यक्रमों के लिए किया गया था, जहां शाही और राजस्व मीटिंग का आयोजन किया जाता है। इस हॉल की गैलरी का उपयोग राजस्व महिलाओं द्वारा दरबार में चल रही गतिविधियों को देखने के लिए किया जाता है। दरबार हॉल को बड़े झूमर के साथ सुशोभित किया गया है। साथ ही महाराजाओं के हथियार और उनके विशाल चित्र हॉल में भी दिखाई देते हैं। द्वार को बोलचाल की भाषा में पोल भी कहा जाता है। उदयपुर शहर के पूर्व महल के मुख्य द्वार बने हुए हैं। इन द्वारों से हम महल में प्रवेश कर सकते हैं। शहर का मुख्य प्रवेश द्वार बड़ा पोल है, जो हमें महल के परिसर के पहले आंगन में ले जाता है। बड़ा पोल के बाद 1725 में बनाया गया त्रिपोलिया पोल आता है, जो शहर के उत्तर में बना हुआ है। दिलखुश महल का निर्माण 1620 में किया गया था। छोटी चित्रशाला या छोटे पिक्चरों के रहने के स्थान का निर्माण उन्नीसवीं शताब्दी में शुरू किया गया था। यहाँ हमें मोर के चित्र भी दिखाई देने को मिलते हैं। चीनी चित्रशाला चीनी और डच सजावटी टाइल्स को दर्शाती है। महल के परिसर में कृष्ण विलास नाम के एक अन्य कक्ष भी है। यहाँ पर लघु चित्रों का भंडारण भी किया गया है। लक्ष्मी विलास चौक एक आर्ट गैलरी है, जहाँ मेवाड़ की चित्रकलाओं का भंडारण किया गया है। रंग भवन एक प्रकार का महल है, जिसका उपयोग शाही खजाना रखने के लिए किया जाता है। रंग भवन में भगवान कृष्ण, मीराबाई और शिव जी का मंदिर भी है। वर्तमान में फतेह प्रकाश पैलेस एक विरासती शाही होटल है, जिसकी क्रिस्टल गैलरी में क्रिस्टल कुर्सी, ड्रेसिंग टेबल, सोफे, कुर्सी और पलंग, टेबल, काउंटर, जिनका कभी उपयोग नहीं किया जाता। मोर चौक महल के भीतर बना हुआ है। इसमें मोर के आकार वाले कक्ष का भी निर्माण किया गया है। कक्ष में कुल तीन मोरों को बनाया गया है। बड़ी महल को गार्डन पैलेस के नाम से भी जाना जाता है, जो पैलेस के बीच में बना हुआ है। दूसरे महलों की ऊंचाई के साथ यदि इसकी तुलना की जाए, जहां पर दूसरे महलों की चौथी मंजिला बनी हुई होती है, उतनी ऊंचाई पर बड़ी महल की सबसे निचली मंजिला बनी हुई है। अमर विलास परिसर की सबसे ऊपरी अदालत है, जो एक ऊंचा बगीचा है। यहाँ से हम बड़ी महल में प्रवेश कर सकते हैं। शीश महल का निर्माण 1716 में महाराणा प्रताप ने उनकी पत्नी महारानी अजबेंद के लिए करवाया था। भीम विलास में लघु चित्रों का भंडारण किया गया है, जिनमें राधा कृष्ण के कथाओं को चित्रित किया गया है। उन्नीस सौ चौहत्तर में सिटी पैलेस के कुछ भाग को जनाना महल को म्यूजियम में परिवर्तित कर दिया गया। उदयपुर के सिटी पैलेस का निर्माण चमकदार शैली में किया गया है और राजस्थान राज्य के सबसे विशाल महलों में से एक है। इसके निर्माण में राजस्थान और मुगल वास्तुकला शैली का उपयोग किया गया है। यहाँ से हमें शहर का मनोरम दृश्य भी दिखाई देता है। पिछोला सरोवर के साथ साथ महल के परिसर में दूसरी ऐतिहासिक इमारत जैसे जग मंदिर, जगदीश मंदिर, मानसुल पैलेस और मिचल माता मंदिर भी शामिल है। तो गाइस आज के लिए बस इतना है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो घंटी बटन है उसे दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you for watching, bye.